बारां छीपा बड़ौद विद्या भारती अखिल भारतीय शिक्षा संस्थान द्वारा संचालित आदर्श विद्या मंदिर केलखेड़ी छीपा बड़ौद में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जयंती हर्षोल्लास से मनाई गई। विद्यालय के उत्सव एवं जयंती प्रमुख अंतिम गोठानिया ने जानकारी देते हुए बताया कि आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि मांगीलाल मेघवाल, सहायक अभियंता 132 केवी जीएसएस ग्रेड छीपा बड़ौद तथा विशिष्ट अतिथि दिलबर कौर, सरपंच देवरी जोध ने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की सजीव झांकियों पर पुष्प वर्षा तथा मां सरस्वती के समक्ष दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। मुख्य अतिथि मांगीलाल मेघवाल ने अपने उद्बोधन में बताया कि झांसी की रानी, जिसने अपने शौर्य, पराक्रम एवं वीरता से अंग्रेजी शासन ही नहीं संपूर्ण विश्व को अचंभित किया। इनका जन्म 19 नवंबर 1828 को वाराणसी में हुआ। इनके बचपन का नाम मणिकर्णिका था तथा इन्हें प्यार से मनु कहा जाता था। इन्होंने बचपन में शास्त्रों की शिक्षा के साथ ही शस्त्र की शिक्षा भी प्राप्त की। वीरता के गुण इनमें बचपन से ही विद्यमान थे। इसी कारण यह तलवारबाजी करना, दुर्ग तोड़ना, सेना का नेतृत्व करना, युद्ध लड़ना जैसे खेल बचपन से ही खेलती आई हैं। इनका विवाह चौदह वर्ष की अल्पायु में झांसी के राजा गंगाधर राव नेवालकर के साथ हुआ और इस प्रकार वह झांसी की रानी बनी। इन्होंने अठारह सौ इक्यावन में एक पुत्र को जन्म दिया, लेकिन चार माह की अल्पायु में उसकी मृत्यु हो जाने के दुख से राजा गंगाधर राव का स्वास्थ्य बिगड़ गया और उन्नीस सौ तिरपन में उनका भी देहांत हो गया। कुछ समय बाद उन्होंने एक दत्तक पुत्र को गोद लिया जिसका नाम राव रखा, लेकिन स्वयं की संतान न होने के कारण अंग्रेजों की हड़प नीति के चलते झांसी दुर्ग पर अंग्रेजों का शासन हो गया। रानी ने हार नहीं मानी और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अपने शौर्य और पराक्रम से अंग्रेजों को दांतों तले उंगलियां चबाने पर मजबूर कर दिया तथा इस प्रकार लगातार संघर्ष जारी रखते हुए 18 जून अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर के पास कोटा की सराय नामक स्थान पर अंग्रेजी सेना से वीरतापूर्वक युद्ध करते हुए अपने आत्मसम्मान और चरित्र की रक्षा करती हुई वीरगति को प्राप्त हुई। रानी लक्ष्मीबाई अपनी सुंदरता, चालाकी, दृढ़ता, शौर्य आदि के लिए उल्लेख्य थी। साथ ही वे विद्रोही नेताओं के लिए सबसे अधिक खतरनाक भी थी। इस प्रकार झांसी की रानी अठारह सौ सत्तावन की प्रमुख नायिका बनकर उभरी। विशिष्ट अतिथि दिलबर कौर ने अपने उद्बोधन में संदेश दिया, आज की बालिकाएं भी झांसी की रानी से कम नहीं हैं, बस अपनी क्षमताओं को पहचानने और उसका सदुपयोग अपने समाज तथा देश के विकास को गति प्रदान करते हुए गौरवान्वित करने में लगाएं। जिस प्रकार झांसी की रानी ने मातृभूमि के लिए अपने प्राणों का बलिदान देकर देशभक्ति की मिसाल पेश की है, प्रकार हम भी समाज और राष्ट्र के विभिन्न क्षेत्रों में अपना अमूल्य योगदान देकर मिसाल बने और हमेशा अपने आत्मसम्मान, सदचरित्र को सर्वोपरि रखते हुए उसकी रक्षा के लिए आत्मनिर्भर बने। कार्यक्रम में अतिथि परिचय प्रधानाचार्य हरि सिंह गोचर ने स्वागत, वरिष्ठ आचार्य कोमल वैष्णव व मनीषा महावर ने तथा आभार आचार्य दीपक शर्मा द्वारा व्यक्त किया गया।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।